अब सरकारी स्कूल के शिक्षक टीबी यानी ट्यूबरक्लोसिस मरीजों को गोद लेंगे। जी हां, आपने सही सुना। दरअसल Pratapgarh में एक आदेश जारी किया गया है। इसमें कहा गया है कि टीचर्स को टीबी मरीजों का इलाज पूरा होने तक उनकी देखभाल करनी है। इसके लिए बीएसए कार्यालय की तरफ से खंड शिक्षा अधिकारियों को पत्र भेजकर प्राथमिक, पूर्व माध्यमिक विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों और शिक्षकों की लिस्ट बनाकर भेजने का आदेश दिया गया है। बीएसए के आदेश में साफ लिखा है कि टीबी मरीजों को गोद लेने के टीचर्स की लिस्ट जल्दी से जल्दी तैयार कर ब्लॉक स्तर पर टीबी सुपरवाइजर को उपलब्ध करा दी जाए। ये आदेश तब दिया गया जब हाई कोर्ट इलाहाबाद की रूलिंग है कि शिक्षकों से जनगणना और निर्वाचन कार्य के अलावा अन्य कोई काम ना लिया जाए। वहीं जब इस बारे में बीएसए भूपेंद्र सिंह से बात की गई तो उन्होंने कहा कि इसके लिए डीएम साहब की तरफ से आदेश आया था कि सभी टीचरों की लिस्ट बनाकर भेजी जाए जिन्हें टीबी मरीजों की मॉनिटरिंग करनी है।
डीएम साहब की अध्यक्षता में एक मीटिंग हुई थी इसके लिए टीबी उन्मूलन के लिए। तो उसमें चूँकि ये समस्या एक उभर के आ रही थी कि जो मरीज़ हैं वो लगातार चूँकि एक लॉन्ग टर्म तक दवा जो है मरीजों को लेना होता है और वो दवा वो नहीं ले पा रहे हैं, तो इसके लिए एक नया इनिशिएटिव डीएम साहब की तरफ से आदेशित किया गया कि उठाया जाए कि जो शिक्षक हैं वे उनको दवा खाने के लिए मोटिवेट करें। चूँकि एक शिक्षक जो होता है वो एक शिक्षित वर्ग से बिलोंग करता है, गांव समाज तक जुड़ा हुआ है और वो जाके उन्हें मोटिवेट कर सके और इसी उद्देश्य से शिक्षकों को इसमें जोड़ा गया है।
क्या क्या सर शिक्षकों को करना होगा?
इसमें शिक्षकों को उन जो मरीज़ हैं जो चूँकि वो दव, जैसा कि मैंने बताया कि ये लॉन्ग टर्म चूँकि इसमें दवा खानी होती है और ये बीच में शायद मरीज़ इसको छोड़ देते हैं, इस वजह से इसकी समस्या बढ़ती जा रही है। तो चूँकि वे उसको जो मरीज़ हैं उनको गोद लेंगे तो उन्हें मोटिवेट करें कि दवा मोटिवेट करें, उन्हें बताएं, उनका संबल बढ़ा बढ़ा सकते हैं। तो इस उद्देश्य से आदेश किया गया डीएम सर की तरफ से और फिर ये शिक्षकों को बताया गया।
अब सर क्या कार्रवाई आपकी तरफ से की जा रही है? किस तरीके से?
और मेरी बी सी एम ओ साहब की तरफ से इसके लिए प्रयास किया गया, लेटर आया है जिसकी तरफ से हमारी तरफ से खंड शिक्षा अधिकारी जो हैं उनको आदेश कर दिया गया है कि वे लोग उसका अनुपालन सुनिश्चित कराएं।
गौरतलब है कि यूपी में टीबी के रोग को जड़ से खत्म करने के उद्देश्य से अधिकारी और कर्मचारियों को टीबी मरीज को गोद लेने का अभियान शुरू किया गया है। ये अभियान यूपी में बीते 24 मार्च 2022 वर्ल्ड टीबी डे पर शुरू किया गया है। अभी तक स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों, कर्मचारियों के पास इसकी जिम्मेदारी थी। अब Pratapgarh में टीचर्स को भी ये जिम्मेदारी सौंपी गई है। Punjab Kesari टीवी के लिए Pratapgarh से ब्रजेश मिश्रा की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।